जय माता दी सभी को, मैं हूं DRAnjju Waason और स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। नवरात्रों की आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज हम बात करने वाले हैं कि नौ नवरात्रों में कौन से ऐसे नौ भोग हैं जो हम माँ को लगा के माँ को प्रसन्न कर सकते हैं। तो चलो वीडियो को आगे बढ़ाते हैं, पर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आती रहती हूँ बहुत सारी इजी एंड सिंपल रेमेडीज के साथ, टैरो रीडिंग और numerology और face reading के सेशंस लेकर। तो बात करते हैं पहले नवरात्रि की। ऐसा कौन सा भोग है जो हम पहले नवरात्रि को लगाएं? पहला दिन है माँ शैलपुत्री का दिन। इस, इस दिन अगर आप माँ को गाय का शुद्ध घी अर्पित करते हैं तो आपको निरोगी काया का आशीर्वाद प्राप्त होता है। अगर आपके घर में बहुत लंबे से बहुत पुरानी बीमारियां चल रही हैं तो इस दिन माँ शैलपुत्री को शुद्ध घी का भोग जरूर लगाइएगा। इससे आपको आपका जो शरीर है वो निरोगी होता है, आपकी सारी प्रॉब्लम्स दूर होती हैं। बात करते हैं दूसरे दिन की। दूसरा दिन है माँ ब्रह्मचारिणी का दिन। इस दिन अगर आप माँ को शक्कर का भोग लगाते हैं तो आपको और आपके सभी परिवार को लंबी आयु का वरदान प्राप्त होता है। तीसरा दिन यानी कि माँ चंद्रघंटा का दिन। इस दिन अगर आप माँ को दूध या दूध से बनी खीर का भोग लगाते हैं तो आपके सब प्रकार के दुख जो है वो माँ हर के ले जाती है। पर इस दिन मैं कहूंगी कि दूध की जब खीर बनाने लगे तो खीर चावलों की मत बनाइएगा, या तो व्रत के चावलों की बनाइएगा या फिर साबूदाने की बनाइएगा। चौथा दिन यानी कि माँ कुष्मांडा का दिन। इस दिन अगर आप माँ को मालपुए का भोग लगाते हैं तो आपके और आपके परिवार के बच्चों के बुद्धि का विकास होता है और साथ साथ उनकी डिसीजन मेकिंग पावर भी अच्छी होती है। नवरात्रि का पांचवा दिन यानी कि माँ स्कंद माता का दिन। इस दिन अगर आप माँ को केले का भोग लगाते हैं तो आपको निरोगी काया का आशीर्वाद प्राप्त होता है और आपको गुड हेल्थ मिलती है, आपकी हेल्थ भी बहुत अच्छी होती है। नवरात्रि का छठा दिन यानी कि माँ कात्यायनी का दिन। इस दिन अगर आप माँ को शहद का भोग लगाते हैं तो आपके शरीर में एक अलग सा अट्रैक्शन आता है, आपकी ब्यूटी बढ़ती है, आपका फिजिकल अट्रैक्शन बहुत अच्छा होता है। नवरात्रि का सातवां दिन यानी कि माँ कालरात्रि का दिन। अगर माँ को आप गुड़ का भोग लगाते हैं तो आने वाले जो सडन प्रॉब्लम्स होती है, सडन संकट हम लोगों पर पड़ जाते हैं, उनसे माँ आपकी रक्षा करती है। नवरात्रि का आठवां दिन यानी कि माँ गौरी का दिन। माँ गौरा के दिन अगर आप माँ गौरा को नारियल का प्रसाद चढ़ाते हैं तो आपको बच्चों से रिलेटेड जितने भी इश्यूज हैं, बेबी कंसीव नहीं हो रहा, बेबी है पर फिजिकल हेल्थ उसकी खराब रहती है, बच्चों के करियर में प्रॉब्लम आ रही है या बच्चों से बनती नहीं है, बच्चे आपकी सुनते नहीं है, तो अगर आप ये लगा नारियल का भोग माँ को लगाते हैं, माँ गौरा को, तो आपको इन चीजों में माँ की कृपा मिलती है। नवरात्रों का नौवां दिन यानी कि लास्ट दिन जो है माँ सिद्धिदात्री का, इस दिन अगर आप माँ भोग लगाते हैं तो आपके जितने भी कष्ट हैं जिंदगी में, जितने भी कष्ट आपने देखे हैं अभी तक या आप, अभी आप देख रहे हैं, चाहे वो कोर्ट केस है, चाहे वो लंबी बीमारी है, हर तरह की चीजों से काले तिल माँ को भोग लगाने से या ब्राह्मण को दान देने से ये सब दूर होते हैं और माँ की कृपा आपको प्राप्त होती है। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। चलती हूँ, जल्दी ही मिलूंगी नई वीडियो में। तब तक के लिए जय माता दी, हैप्पी नवरात्रि।